हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लीफ पिगमेंट को एक्सट्रैक्ट करने वाले हैं। Xanthophyll, chlorophyll A, chlorophyll B, pheophytin, carotene, इन सबको एक्सट्रैक्ट करने के लिए तो देखिए सबसे पहले हमें किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है। हमें बीकर चाहिए और वॉच ग्लास चाहिए जिससे हम इसको कवर करेंगे, और इसके साथ हमें थ्रेड चाहिए जिससे हम यहाँ पर लगाकर अपना paper chromatography इसमें करेंगे, पेपर इसमें हैंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें एक पेपर लेना है और इस पर लगभग टू सेंटीमीटर के आसपास हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है, और ये बहुत ही केयरफुली करना है क्योंकि ये आपकी टेढ़ी नहीं होनी चाहिए, एकदम स्ट्रेट लाइन आनी चाहिए ताकि आगे का प्रोसेस बिल्कुल ठीक आए। तो आप देख सकते हैं हमारी लाइन ऑलमोस्ट लग चुकी है। के बाद हमें चाहिए सॉल्यूशन। तो कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया? यस,
तो हमें अब सॉल्वेंट मिल गया है एसीटोन और दूसरा है डाई इथाइल ईथर।
तो गाइज़ इसको हमें मिला लेना है सिक्स इस टू फोर की रेशो में। एसीटोन हमें सिक्स चाहिए, ईथर हमें फोर चाहिए, इनकी रेशो ये होनी चाहिए। तो मैंने एसीटोन थर्टी लिया है और ईथर ट्वेंटी लिया है। ये थर्टी एम एल मैं एसीटोन सबसे पहले इसमें डाल रही हूँ।
और अब मैं 20 M L di ethyl ether डाल रही हूँ। 20 एम एल। और ये हमारा बन गया है सॉल्वेंट जो paper chromatography पे एकदम एब्जॉर्ब होकर ऊपर की तरफ आ जाएगा। अभी हम देखेंगे उसको कैसे आएगा। तो पहले हम अपना थ्रेड सेट कर लेते हैं कि कैसे हमें इसके ऊपर पेपर को हैंग करना है। यस, अब हम देखेंगे पेपर को कितना फोल्ड करना है। तो पहले हम थोड़ी सी इसकी लेंथ मेजर कर लेते हैं, लगभग इतना ये नीचे जाना चाहिए। यस, तो हम इसको हैंग करते हैं। बहुत ध्यान से करना है गाइस इस प्रोसेस को। इसमें हमारा जो नीचे का सॉल्वेंट इस पे लगना चाहिए, बहुत हल्का सा टच होना चाहिए। वो हमारी टू सेंटीमीटर की लाइन पर तो बिल्कुल भी टच नहीं होना चाहिए। तो बहुत ही केयरफुली इसको करना है। आ, ये थ्रेड को ध्यान से पकड़कर।
अब मैं अपना यहाँ पर लीफ को एकदम क्रस्ट करके इसका पेस्ट बना रही हूँ और फिर ताकि मैं इसको एक सिर्फ एक छोटी सी ड्रॉप हमें लगानी है। यस, अब मैं उस पर ड्रॉप लगा देती हूँ। जहाँ हमने टू सेंटीमीटर की लाइन डाली थी वहीं हमें सेंटर पर ड्रॉप लगानी है और छोटी सी ड्रॉप लगानी है ताकि वो फैले ना और हमारा रिज़ल्ट जो है वो बहुत ही अच्छा आए। तो यहाँ कुछ और भी हैं, उनके भी लगा देते हैं। यस, लाओ जी एक और। <laughs> यस, अब यहाँ पर हम एक ही बीकर में दो paper chromatography लगाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसीलिए मुझे औरों की सपोर्ट की भी ज़रूरत थी। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसे इतना लगाना है कि बिल्कुल थोड़ा सा नीचे से टच हो। Yes exactly just like this. हल्का सा ये वाला नीचे। हम्म, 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 हम्म। बस। तो अब आप देख सकते हैं कुछ देर बाद इसका रिज़ल्ट कुछ इस तरह से आने लगेगा। ये ग्रीन येलो रेड कलर में स्प्रेड होने लगेगा। अब इसको हम निकाल देते हैं। जब पूरा सॉल्वेंट इसमें पूरा ऊपर जा चुका है, इसमें हम देख सकते हैं इस तरह का रिज़ल्ट आया है। और आप एक्सपेरिमेंट भी लिख सकते हैं, क्या इसका रिक्वायरमेंट है, क्या प्रोसीजर है, क्या कंक्लूजन रिज़ल्ट है।
So thank you so much for watching our video.